बगलामुखी, जय श्री महाकाल। Mahalaxmi Vrat 2023, महालक्ष्मी व्रत रखकर हो जाएंगे मालामाल। अभी जानिए तिथि, शुभ मुहूर्त और महालक्ष्मी व्रत का महत्व। भक्तों, यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो आप हमारे youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आचार्य प्रदीप भारद्वाज अपने youtube चैनल Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। भक्तों, मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। माँ बगलामुखी की कृपा सदा सदैव के लिए आप पर बनी रही, ऐसी मैं माँ बगलामुखी से कामना करता हूं। आज इस एपिसोड के माध्यम से मैं आपको जानकारी दूंगा कि वर्ष में केवल एक बार आने वाला महालक्ष्मी व्रत कब से शुरू होगा, क्या पूजा का शुभ मुहूर्त, क्या शुभ तिथि और इस व्रत को रखने का क्या महत्व हमारे धार्मिक शास्त्रों में बताया गया है। भक्तों, महालक्ष्मी व्रत में भक्त महालक्ष्मी की पूजा करते हैं और आपको पता होगा कि महालक्ष्मी को कौन प्रसन्न करना नहीं चाहता। इसी दौरान माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप भी भक्तजन करते हैं। माता लक्ष्मी इस व्रत के प्रभाव से प्रसन्न होती है और अपने भक्तों को धन, ऐश्वर्य, समृद्धि और सुख, शांति एवं सभी भौतिक सुखों की प्राप्ति माँ लक्ष्मी की कृपा से अपने भक्तों को माँ लक्ष्मी प्रदान करती है, ऐसा हमारे धार्मिक शास्त्रों में बताया गया है। महालक्ष्मी व्रत सकल कामनाओं की पूर्ति के लिए या फिर मनोकामना पूर्ति के लिए किया जाता है। धन की देवी माँ लक्ष्मी की आराधना के लिए भाद्रपद माह में पड़ने वाली शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि को महालक्ष्मी व्रत की शुरुआत होती है और इसका जो समापन है वह आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को होता है। इसी दौरान यह जो व्रत है यह 16 दिनों का व्रत होता है, परंतु इसको लोग भिन्न भिन्न तरीके से अपने सुविधा के अनुसार करते हैं। जो लोग माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं, अपने जीवन में धन की कमी को दूर करना चाहते हैं, कर्ज से मुक्ति पाना चाहते हैं तथा अपनी जन्म जन्मांतर की दरिद्रता को नष्ट करना चाहते हैं, उन लोगों को इन 16 दिनों में महालक्ष्मी व्रत विशेष रूप से करना चाहिए। हमारे धार्मिक शास्त्रों में बताया गया है कि इस व्रत में यदि भक्त माँ लक्ष्मी की सच्चे मन से पूजा पाठ, आराधना, अर्चन या मंत्रों का जाप यदि कर लेता है तो उसकी जन्म जन्मांतर की दरिद्रता का नाश हो जाता है। उसके जीवन में ऐश्वर्य, धन, वैभव, सुख, शांति, पुत्र, पौत्र सभी भौतिक सुखों की उस व्यक्ति को अपने जीवन में प्राप्ति होती है। इस व्रत के प्रभाव से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है, घर में बरकत आती है और महालक्ष्मी इससे प्रसन्न होती है। महालक्ष्मी व्रत की डेट व पूजा की तिथि, शुभ मुहूर्त और साथ ही इस व्रत का क्या महत्व हमारे शास्त्रों में बताया गया है। महालक्ष्मी व्रत 2023 भारतीय पंचांग के अनुसार महालक्ष्मी व्रत 22 सितंबर 2023 शुक्रवार से शुरू होकर 16 अक्टूबर 2023 शुक्रवार को ही समापन होगा। महालक्ष्मी व्रत के शुरू के दिन सप्तमी एवं दुर्वाष्टमी भी मनाई जाने का विधान हमारे धार्मिक शास्त्रों में बताया है। महालक्ष्मी व्रत 2023 शुभ मुहूर्त जानिए। पंचांग के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली अष्टमी तिथि की शुरुआत 22 सितंबर 2023 को दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट पर होगी और इस तिथि का समापन 23 सितंबर 2023 को दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट पर इस तिथि का समापन होगा। तिथियां घटने बढ़ने के कारण यह व्रत 15 या 17 दिनों का होता है, परंतु इस वर्ष इस व्रत की जो अवधि है वह 15 दिनों की रहने वाली है। इस वर्ष यह व्रत 15 दिनों का होगा। जो लोग अपने जीवन में माँ लक्ष्मी की कमी को महसूस करते हैं, जिन लोगों के जीवन में धन की कमी है, जो लोग दरिद्रता से अपना जीवन जी रहे हैं और जिन लोगों के जीवन में सभी भौतिक सुखों की कमी है या जो लोग अपने जीवन में भौतिक सुखों का आनंद लेना चाहते हैं, उन लोगों को इन 15 से 16 दिनों में महालक्ष्मी व्रत अवश्य कर लेना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होगी और अपने भक्तों पर विशेष कृपा, विशेष अनुग्रह माता लक्ष्मी की कृपा से उन लोगों को प्राप्त होगा। महालक्ष्मी व्रत का जो पूजा का शुभ मुहूर्त है वह प्रातःकाल सुबह सात बजकर चालीस मिनट से लेकर नौ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। दोपहर बारह बजकर चौदह मिनट से लेकर एक बजकर पैंतालीस मिनट तक पूजा का शुभ मुहूर्त बेहद शुभ एवं कल्याणकारी रहने वाला है। रात का जो पूजा का मुहूर्त है महानिशा के समय वह नौ बजकर सोलह मिनट से लेकर रात दस बजकर पैंतालीस मिनट तक बेहद शुभ एवं कल्याणकारी पूजा का जो समय है, आपको माँ लक्ष्मी की कृपा विशेष रूप से प्राप्त होगी। भक्तों, महालक्ष्मी व्रत का महत्व क्या है, आइए वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि क्यों लोग माँ लक्ष्मी के इस व्रत को करते हैं और किसने सर्वप्रथम इस व्रत को किया। महालक्ष्मी व्रत करने से मनुष्य के जीवन से दुख, दरिद्रता का नाश होता है, माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है, सभी आर्थिक संकट दुख से छुटकारा मिलता है तथा खोया हुआ धन प्राप्त होता है। यदि आपका धन किसी ने ले लिया है या आपके धन का किसी ने हरण कर लिया है तो वह धन भी इस व्रत के प्रभाव से आपको प्राप्त होगा। राजपाट, सत्ता सत्ता सब माता लक्ष्मी की देन है। संतान प्राप्ति, सम्मान के लिए खोया हुआ सम्मान पुनः पाया जाता है। एक कथा हमारे धार्मिक शास्त्रों में बताई गई है कि जब महाभारत कालीन ये कथा है, जब पांडवों ने चौपड़ में सब कुछ अपना गवा दिया, सब कुछ हार गए। तब भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें महालक्ष्मी व्रत का सुझाव दिया और पांडवों ने इस व्रत का संकल्प अपने जीवन में किया और इस व्रत के प्रभाव से उनको सभी भौतिक सुखों की प्राप्ति हुई। भले ही युद्ध के पश्चात उन्हें उनका राज्य मिला, परंतु यह जो प्रभाव था माता लक्ष्मी की कृपा का ही प्रभाव था। इस व्रत में भक्तों को माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप करना बेहद शुभ एवं कल्याणकारी बताया गया है। तो किन मंत्रों का जप माता लक्ष्मी के आप कर सकते हैं? करिष्ये हम महालक्ष्मी व्रत से सत्परायणा तद्विघ्नेन मे मातु समाप्ति स्वत प्रसादता। महालक्ष्मी व्रत में क्या खा सकते हैं और किन मंत्रों का जाप करना बेहद शुभ एवं कल्याणकारी आपके लिए साबित होगा। इस व्रत में पहले पहले तो इस व्रत के बारे में आप जान लीजिए कि यह व्रत आप एक दिन का, आठ दिन का या फिर सोलह दिनों तक इस व्रत को आप अपनी सुविधा के अनुसार रख सकते हैं। यदि आप एक दिन या सोलह दिन का व्रत करते हैं तो आप इस व्रत में अन्न नहीं खा सकते। इस व्रत का जो विधान है, यदि आप सोलह दिनों तक भी इस व्रत को करते हैं तो आपको अन्न नहीं खाना है। आप दूध ले सकते हैं, फल ले सकते हैं, मिठाई ले सकते हैं और नमक का सेवन करना हमारे धार्मिक शास्त्रों में वर्जित बताया गया है। बाकी फलार आप ले सकते हैं और माता लक्ष्मी के मंत्रों का जप करके माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं और महालक्ष्मी की कृपा आप अपने जीवन में प्राप्त कर सकते हैं। माता लक्ष्मी का जो मंत्र है ओम श्रीम श्री नमः, इस मंत्र का आप जप करें या फिर श्री सूक्त का पाठ भी आप अपने जीवन में करके माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। महालक्ष्मी व्रत की कथा का पाठ आप कर सकते हैं या सुन सकते हैं। यह भी करना बेहद शुभ एवं कल्याणकारी आपके लिए साबित होगा। भक्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे youtube channel Maa Baglamukhi Bhakt Kurukshetra को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। इसी मनोकामना के साथ जय माँ बगलामुखी, जय श्री महाकाल।